हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे ही होंगे। और ठंड में अपना ख्याल रखिए। देखिए कितना फॉग है, और ज़्यादा था, ये तो कम हो गया। और अब हम अंदर आ गए हैं, थोड़ा सा फ्रेश हो जाते हैं। सुबह सुबह जगने में इतना ठंड लगता है बाप रे। लेकिन यहाँ तो सुबह होता ही नहीं है, भगवान जी तो निकलते ही नहीं है, सूर्य भगवान। पूरा फॉग रहता है दिन भर। लेकिन काम और समय तो नहीं रुक सकता है ना, करना ही पड़ेगा। और ये देखिए सुबह का मेरा रूटीन शुरू हो गया। पहले हम गर्म पानी देंगे, शॉल ही ओढ़ लिए हैं, स्वेटर नहीं पहने क्योंकि हम कल ही धो धोए हैं उसको और धो के धोया हुआ पहने हैं। कल एक स्वेटर धोए और फिर वही धोया हुआ जैसे हम पहनते हैं, पहने थे सुबह मॉर्निंग टाइम में, तो इसलिए हम नहीं पहनेंगे, अभी गीला उला हो जाएगा और पोछा सब करेंगे ना, इसलिए। और, और गर्म पानी होने दे दिए उधर, और अब ये कपड़ा देंगे फूलने के लिए। आप लोग को तो थोड़ा बहुत दिखाए, और भी हमको कपड़ा धोना है उधर, ढेर सारे कपड़ा हो जाता है अभी ठंड में, क्योंकि अभी ही तो ज़रूरत है कपड़ा का, मोटा मोटा कपड़ा पहनना होता है। खैर कोई बात नहीं, ये सब चलते रहता है। और सब कपड़ा हम दे देंगे इसी में फूलने के लिए। और एक दो कपड़ा कल का भी मेरा है हल्का फुल्का गीला, उसको भी हम फैला देंगे। ये सबको उधर दे देंगे, बाथरूम में फूलेगा। और जो है कपड़ा और हम देखते हैं ढूंढ के इधर उधर। और ये सब कपड़ा भी हम धो लेते हैं, bed sheet, cover, pillow cover सब, मच्छरदानी हम फूलने दे देते हैं। फूला हुआ रहता है ना तो आसानी होता है कि जल्दी से एकदम वॉश हो जाता है गंदगी। और देखिए हम कपड़ा लेके आ गए, वही कल वाला कपड़ा जो सूखा था। अब बालकनी में फिर से देखिए फॉगी आ रहा है, ऐसे आते जाते रहता है। अब बीच बीच में कोई आता है तो कि बाहर झांक के देखता है तो बोलता है माँ इतना फॉग है, हम भी देखे थे तो उतना दिख ही नहीं रहा था, वो टंकी उनकी कुछ भी नहीं दिख रहा था, दूसरे का टंकी है वो। फैला दिया। और पोछा का भी हम ले आए, और कल जूता धोए थे वो भी सूख गया था, अंदर ले लेते हैं। झाड़ू लगा लेंगे पहले, कौन जाता है बार बार, इतना हवा भी चल रहा था, इसलिए हम गेट बालकनी का लगा लेंगे।
पोछा कर ला के रख लिए और झाड़ू लगा देंगे, तब उसके बाद हम लगाएँगे पोछा आराम से। और इधर मेरा गर्म पानी भी होने हो रहा है। बताइएगा कमेंट करके आप लोग कैसे काम करते हैं। अभी साढ़े छः बज रहा होगा सुबह का। झाड़ू हो गया है उधर, हम डस्ट उठा रहे हैं कचरा उधर फेंक देंगे। यहाँ पे कचरा वाला भी आता है लेकिन हम जा नहीं पाते हैं। ऊपर में सबसे ऊपर में रहते हैं और और हम पीछे बिल्डिंग में रहते हैं ऊपर में ही, इसलिए नहीं जा पाते हैं। बगल में ग्राउंड खाली है उधर, सब कोई वहाँ कचरा फेंकता है, वहीं हम भी फेंक देते हैं, क्या करेंगे। और हम पोछा लगाना शुरू करते हैं, इसी से लगा लेंगे। वैसे हम इससे उतना अच्छा नहीं हमको लगता है, लेकिन मजबूरी है। थोड़ा सा सुबह में हमको दिक्कत होता है कमर का, कमर में दर्द होने लगता है और पलंग के नीचे हम घुस के नहीं लगा सकते हैं, इसी से लगाते हैं। तो हम सोचे आज इसी से पूरे घर में मोपर से ही लगा देते हैं, पलंग के नीचे लगाएँगे तो नहीं तो हमको दो तरह से लगाना होता है, पलंग के नीचे मोपर से और फिर उससे हाथ से हम लगाते हैं, हमको अच्छा लगता है हाथ से लगाना। देखते हैं पलंग के नीचे, मेरे पलंग के नीचे ज़्यादा गैप नहीं है और ईटा उटा हम नहीं दिए, हो गया है। अब हम बालकनी में दे दिए पोछा और फिर किचन आ गए थे। किचन तो रात में ही क्लीन करके सोए थे, थोड़ा सा हाथ चला देते हैं सब जगह किचन को साफ़ करने में। और बर्तन है अब चाय का वो सब धो लेंगे बाद में, चाय पीने के बाद मज़ा आ जाता है गर्मा गर्म चाय पीने के बाद। देखिए साफ़ हो गया है और हम चाय का भी धो लिए और तावा था रखा हुआ, रात में भरा हुआ रोटी बनाए थे तो ऑयली था तो नहीं धो पाए थे शाम में, धो लिए और नहा के आ गए हम। और कपड़ा भी फैला दिए, देखिए दो दो टंगनी इधर भी उधर भी, पूरा मोटा मोटा कपड़ा है। और थोड़ा सा अब हम तैयार हो जाते हैं, कपड़ा भी पसार दिए हैं। अब बाल में हम तेल लगा के ही रखते हैं ज़्यादा, बहुत मेरा बाल झड़ता है। पहले तो खूब मोटा बाल था और लंबा भी था, और धीरे धीरे देखिए ना पतला हो गया। और अभी सोई टोपी सब पहनते हैं, चादर, तो बाल और उलझ जाता है, इसीलिए हम ऐसे ही रखते हैं, अच्छा लगता है।
थोड़ा सा क्रीम भी लगा लेते हैं, ठंड में तो लगाना ज़रूरी है, नहीं तो खींचने लगेगा स्किन। कोल्ड क्रीम ही लगा लेते हैं और हम ज़्यादा कुछ नहीं लगाते हैं। बाल लटक रहा था इसीलिए छोटा क्लिप लगा लिए। और ये देख रहे थे बहुत दिन पे ही वाला सूट पहने हैं और चादर हम निकाल लेते हैं, ये इसी में जो रखते हैं। और देखिए बाहर से कितना लाइट आ रहा है, देखिए इसी का मैचिंग लग रहा है ना शॉल, हम्म, लग रहा है इसी के लिए है। अब चलें धूप दिखा देते हैं सब जगह। उधर हो गया है, भगवान को जल ढाल दिए तुलसी में और फिर साफ उफ करके अब मेन गेट पे आ गए हैं। देखिए हम वीडियो में पहली बार मेन गेट खोल कर दिखा रहे हैं। अब बंद कर लेते हैं, बहुत हवा आता है। पूजा भी हो गया है मेरा, बाहर भी धूप दिखा दिया दिखा दिए। पूजा करने के बाद मिल रहे थे और आरती हो गया है। अब भगवान को भी आरती दे देते हैं, खुद ले लेते हैं, प्रणाम कर लेंगे। और ये बच्चा सब भी नहा धो के आ गया है, ये लोग को भी दे देंगे आरती प्रसाद। थोड़ा सा आराम से कर लेते हैं और एक लोटा प्रणाम और एक लोटा पानी ला के रख देते हैं। पूजा हो गया है। वो देख रहे थे कपड़ा पहन लिया है मेरा बच्चा, अब जा रहे हैं टीका आरती दे देते हैं। लोग नहा के आ गया था, दे दिए, आप लोग भी ले लीजिए। और जल्दी जल्दी हम झुक के ही काम कर रहे थे, इतना दर्द हो रहा था कमर में मॉर्निंग में, लेकिन करना तो पड़ेगा। अभी किचन नहीं जाएंगे, थोड़ा सा देखें क्या क्या है पड़ा हुआ, सब साफ ही था। <laughs> कुछ नहीं खाया पिया है बच्चा सब। और हम थोड़ा सा रेडी हो जाते हैं अब, तब न जाएंगे बनाएंगे। और हाँ, हम कल का भी तैयारी कर लिए हैं। आज चौदह तारीख है, कल पंद्रह तारीख का तैयारी कर लिए हैं। लाए सब जो होता है वो भी बना लिए हैं। थोड़ा सा ये सब जो है ना पहनने के बाद अच्छा लगता है, नहीं तो एकदम टूटर जाता है, हाथ पैर एकदम सुन्न सा पड़ जाता है। आप लोग भी अपना ख्याल रखा कीजिए, हम भी रखते हैं। और हीटर और गैस में भी हाथ सेक लिया कीजिए, नहीं तो अच्छा नहीं लगता है, बहुत सुन्न सा लगता है। मेरा जब लगता है सबका भी लग, लगता होगा ना, सबको तो काम है। और इधर बात उत कर रहे थे, थोड़ा सा आज गुस्से में थे, घर से ज़्यादा बाहर का टेंशन है, हो जाता है। अब जा रहे हैं हम, चादर ओढ़ के किचन आ गए हैं। आज हम सेवई का नाश्ता बनाएंगे, आप लोगों को दिखाते हैं, बहुत टेस्टी लगता है।
और अगर मैगी नहीं हो घर में खाने का मन हो मैगी तो आप ऐसा बना सकते हैं, नूडल मैगी जैसा दोनों का टेस्ट देगा वो। आप मैगी मसाला, गरम मसाला जो चाहे वो डाल सकते हैं और सब्ज़ी ढेर सारी। आप चाय के साथ इसको खा सकते हैं, नाश्ता मज़ा आ जाएगा अभी ठंड में। कमेंट शेयर किया कीजिएगा और नए हैं वीडियो में तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर गलती हो गया हो तो माफ़ कीजिएगा हमको। और थोड़ा सा पानी दे देते हैं बॉयल होने के लिए सूजी को। और सूजी बोल रहे हैं ये सेवई, <laughs> सूजी बोला गया गलती से। और सब्जी भी काट लेंगे इधर। अब पानी उतने सा देंगे जितना सा वो पक जाए। और जब ठंडा होता है ना वो तो ये हो जाता है, उसको निकालना उकालना नहीं होता है, पानी अपने सूख जाता है। ये दिखा रहे थे कि यही सब सब्ज़ी हम डालेंगे। और ये है सेवई, अभी उबला नहीं है, उबल रहा है। थोड़ा कम गर्म पानी में डाल दिए थे इसीलिए। देखिए उबल गया है, इसको थोड़ा देर में ही निकाल देंगे। थोड़ा लटपट टाइप होगा, बंद कर दिए हम गैस। और इसको थाली में पलट लेंगे और फिर ये जो है इसी कढ़ाई में हम सब्ज़ी बनाएँगे इसमें मिलाने के लिए। वो भी गाढ़ा गाढ़ा दिख रहा था ना, लेकिन वो ठंडा होगा ना कड़ा हो जाएगा और सारा पानी गायब हो जाएगा, सोख कर लेता है वो और सारा सेवई एक एक करके अलग हो जाएगा। उसको थोड़ा सा जम जाता है जब अलग हाथ से कीजिएगा या छोलनी से ना, तो एकदम अलग अलग सारा सेवई हो जाता है और बहुत अच्छा लगता है खाने में। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा। अब सब सब्जी को काट लेते हैं। मेरे पास मटर भी नहीं था, गाजर भी नहीं, तो नहीं डाले इसमें। सरसों थोड़ा सा दे के और प्याज डाल देते हैं। जैसे सब्जी बनाते वैसे ही बनाएंगे। मिर्च दे दिए हरा। देखिए कैसा हो गया था, दिखाते हैं आपको। थोड़ा सा जम जाता है लेकिन उसको हाथ से तोड़िएगा ना टूट जाता है, कोई टेंशन की बात नहीं है, एकदम अलग अलग हो जाएगा। अब दे दिए, सब्जी पक जाएगा तब डालेंगे सब कुछ। और गरम मसाला, मैगी मसाला, जो मसाला है आप डाल सकते हैं। मैगी मसाला डालिएगा तो और मैगी ही जैसा लगेगा खाने में।
पकने देते हैं। अभी नमक सब नहीं डाले हैं। देखिए कम हो गया, पक पक गया। थोड़ा हल्दी डाल देते हैं, नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। और उसमें हम कुछ भी नहीं डाले थे सेवई में, सिर्फ ऐसे बॉयल किए हैं। आप चाहे तो नमक भी हल्का डाल सकते हैं उस टाइम भी। दे दिए हैं मसाला, Homemade मसाला। अब थोड़ा थोड़ा गरम मसाला डालेंगे। मेरे पास दो तरह का गरम मसाला तो वो डाल देते हैं। खुशबू बहुत अच्छा आ रहा था। और ऊपर से फिर धनिया पत्ता दे देंगे। एकदम पक गया। सब्जी को पकाने के बाद ही डालना होता है। देखिए कैसा हो गया है। अभी ये इसको तोड़ देंगे, उसके बाद मिलाएंगे सब्जी के साथ ना, पूरा अलग अलग हो जाएगा। बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। आप टिफ़िन में भी दे सकते हैं। इसको ठंडा गर्म दोनों तरह का खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हो गया है। आप इसको सॉस भी डाल सकते हैं। देखते हैं ये लोग जो जिसको खाने का मन होगा सॉस के साथ हम निकाल के रख लिए, खाएगा। देखिए आप लोग भी खा लीजिए नाश्ता। अब हम चले नाश्ता खाने गर्मा गर्म। नहाने के बाद बहुत अच्छा लगेगा खाने। ठंड में चाय के साथ आप खा सकते हैं। हम तो दूध के साथ लेंगे, हॉर्लिक्स वाला दूध। ये देखिए कितना अच्छा यमी दिख रहा है ना।